तो उन्हींने क्या बात बोली कि शुरुवात में कुछ नहीं था सब कुछ रुका हुआ था सब ठंडा था कुछ नहीं था लेकिन हम न्यूटन की बातों को मांते हैं हम न्यूटन की बातों को मांते हैं और एक कॉंसेट को यूज करते हैं इसको उन्हों क्या पहुते खूइब को गोला ह। उसके अदर इंट्रेक्शं हुआ जब इंट्रेक्शंचन राध्री तो निक्षै. कौरे और कियो हूं, बूरे गोलें के लिए के उसके गूंआँ लए को गूमने ले। quindi के अनर्जी पया हुई तो गुर्ण गती हो गई क्या है तो दो तरह के फोर्स सेंट्री फ्यूगल सेंट्री बिटल आज से स्थार्ट करें जो मर्फ लोजी जो मॉर्फोलोजी मतलब वह अकृति विज्ञान भू का मतलब जमीन खुण नहीं है जुआईड है तो जो भू की आकरती है वो गोल नहीं है जुआईड है और भू है क्या कहेंगा जमीन है भू है प्लैलेट है ग्रह है और ग्रह कहां होता है भां। हाँ, आसमान मृदogoटू लिकान गरहिकी सिच्वेशन देखो, देखो। एक कोरॉन लॉजी है हम लोग भोट है व्यमांसा में व्यमांसा क्हाँ है? हका जास वाइस तर All लोग काँए लन रात अचल्द लखनों उन लक्नों का आ यू-पी और यू-पी कहा है इंडिया में इंडिया इंडिया कहा है एस या महा एश्या कहा है है आश़्ट पर हां इशक है अर्थ पे और अर्थ क्या है एक प्लैनेट है अर्थ प्लैनेट है तो अर्थ है कहां पे कई प्लैनेट के साथ मिलके बनाएं तो वह कहां पे सोलर सिस्टम में हां कहां पे अर्थ सोलर सिस्टम में हां कहां पे अर्थ सोलर सिस्टम में सोलर सिस्टम क्या है इस सोलर सिस्टम वह भन है कि अरुछ सोडय सिस्टम हमारे पार याते कहां पर गैलेक्सी में है इसको लोग क्या बोलते हैं अब गारत वाध एक इसकी अपनी गैलेक्सी कर ना में और बहुत सारी गैलेक्सी से मिलके क्या बनता है आपका उनिवर्स आपने खान की मूली पीके जा इंटे तौ्सshot गोलु है तौचा गोला है तो आप त्रूधह कहां का में आप कहा है निर्दा का या इंट्डा में एस्जा में और एस्जा कहा है और जो जो आपका इस पेस है इसमें बहुत सारी चीज़ है तो सब क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है बहुत जो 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 आपका इस पेस है तो इसमें असंक चीज़ है किया चीज़ है असंक अंकांटेबल चीज़ है इन फाइनाइट चीज़ है अब काउंट नहीं कर सकते हैं अब इस पूरे यूनिवर्स में कुछ ग्रूप बने हुए छोटे चोटे चोटे कुछ गुरूप बने हुए जिनको आइडेंटिफाई किया गया है जैसे मालों मैं से बना दिया लिए अंग लिमिटेड इंफाइनाइट नंबर और इस तरह के ग्रूप है और यह हमारा क्या यूनिवर्स फूरा असान असमान सब इसमें तो उसके बाद उससे इंपॉर्टन चीज़ है वह क्या यह गरूप है और इस एक ग्रूप को क्या बोलते हैं गेलक्सी में क्या अभी गेलक्सी क्या होती है गेलक्सी पाई जा रही है, एक यावन तरीकी गेलक्सी को इडेंटिफाई किया गया है, आब उसकी इमेज़ भी जाकर दे सकते हों, अब यह जो एक गेलक्सी होती है, इस गेलक्सी में बहुत सारे चीज़ होंगे, जैसे गेलक्सी में क्या क्या चीज़ है, जैसे एक यावन होंगे Yesem Geek की जो पूरा यूनिवर्स है वह बहुत सारी गैलक्सी से मिलके बना हुआ है और एक गैलक्सी में सन होता है प्लानेट होता अस्ट्रायड होता मीटियोर होता मीहोराइट होता और भी बहुत सारी चीजिए होती है और इन थारी चीजों को एक नाम देते है विप कि एक पुछा जो हमाधी वादी हैं उसे बहुत सारी असंक नंबर की आपकी गैलक्सी है। जिसमें से लखबख 51 तरह की गैलक्सी को अइडिन्टिफाई भी क्या गया कि अगर आप गूबल पर जाओगे और सर्च करोगे तो वहां पर उसकी इमेजेस आपको दिखाई देंगे ठीक है और इन्हीं बहुत सारी गैलक्सी में से एक गैलक्सी है जिसका नाम हमने क्या दिया है मानुटी वाली गैलक्सी है इसका नाम हमने दिया है आकाज गंडा इंग्लिश में बोलते हैं मिलकी वे हिंदें बोलते हैं आकाश गंडा इन्हीं बहुत सारी गैलक्सी में से एक गैलक्सी जिसका नाराम नका दिया है मिलकी वही आकाश रहा आप जो यह आधार करनगा है एक ईड़्ा लू ऑ यह आपी वैसे अब ora मोल कर दो अब स क्वास्टार करेंगे इसके बाते बस्टार का सर्चीज इसके बादे मां आगे चीज़े इस विक यहाँ आप इस्टार इसनल भॉडियिस्टाने इस्टार्स नियुकाई स्टार्स होंगे स्टार्स के लाब और क्या होंगे प्लैनेट जिसको हम लोग ग्रह बोते हैं और भी अधर बॉडिप तो जो हमारी एक गैलक्सिय थी इसका नाव हमने मिलकी वे रखा उसके अंतर बहुत सारे स्टार्स पाए जा रहे हैं, बहुत सारे प्लैनिस पाए जा रहे हैं, बहुत सारे बॉडिस पाए जाती है, आज़ा आज़ा आज़ा, ठीक है, यह चीज यहां पर है, अब इन ही कई स्टार्स में से एक स्टार है, इन कई स्टार्स में से एक स्टार ह सूर्ड जिए और उन ही स्टार्स मेंसे एक स्टार जो रोग और जो किया बोलता है संन्म पोर इन आप साथ की संदिश्यों को सलें हैं नहीं टरह में और उन हम Māori Kim् कुंपधेंट पिलानेट जो हमारे सिस्ऩन होडन पॉनिक Sun जो है इसके चारो तरफ इस तरीके से शेप में Sun Center Point दे एक स्टार हमें निकाला इसको Sun बोलते हैं और बहुत सारे प्लानेट में से हर एक Sun के चारो तरफ कुछ ना कुछ प्लानेट रिवाल्व देखो एक रिलेशन होता एक होता है Sun, Star और एक होता है प्लानेट जो स्टार होता है वो Central Point है और जो प्लानेट होते हो उसके चारो तरफ चक्कर लगाया करते हैं यह रूल है उसके बाद एक होता है सैटलाइट सीफ हम लोग आर्टिफिशल नहीं होती है सेटलाइट का मतलब है वो चीज जो की अर्व के चक्क्र लगा रही हो या किसी प्लाइन के चक्क्र लगाती हो यहां तर येखना की तिन कॉंसेट न долж forests एक है प्लाइनेट और एक है सेटलाइट कि साथस्ट जो होता है उसका चक्कर बैनेट प्लानेट जैसे स्टार है इस डि हम्मेट लाइए यह फिर इसे अभ यदसने अमारा अपन अपना सियारफों कहा हमारा सन एक लिए तो इसमें आपने ress da है लो तो नियुक्सी सैट् напр wheat जिए अवमारा सेक्ञाइश शेरे मैं उसमों आशूर के करला अपना सेटलाइट ईस LIKE लो इंगर एक सब्सक्राइब में तो मुत वहाइब बहुत सारे स्टेलाइट जो होते नहीं हम दो बेचते जियो स्टेशनरी औरमें जिए साइंच्छन टेक्नोलोजी का प्रोसे हैं वह आर्टिफिशल सेटलाइट हैं हमारा नैशल सटेलाइट कौन सा है तो कहने का मतब्य है कि पूरे यूनिवर्स में से हमारी एक गैलेक्सी है जिसको हमने निकाला जिसका नाव हमने मिल्की वेज दिया और इस मिल्की वेज में बहुत सारे स्टार्स पाए जाते हैं बहुत सारे प्लैने प्लैने पाए जाते हैं और बहुत सारी इसी तरह की बॉडिस पाए जाते हैं हम् ने उसी स्टार्ज में से एक स्टार को निकाला जिसका नाम हमने का दिया संर अमारा सूरज और इन ही बहुत सारे evolves में से हमने कुछ ब्लाइन निकाले जो कि इस इस का अधार पर हमारे सण के चक्का ला रहे हो हैं, तो कानको से चक्का लगाते हैं जहां से देखना जैसे यह हमारा स्टन है अब ठीक तो माई ठीक है माई वेरी इफिशेंट मदर जस्ट सर्व असनर यह उनको याद करने का तरीका है इसमें दिया वा भी है कि हमारी इन गैलक्सी में से एक स्टार हमने निकाला और उसके चारो तरफ इतने सारे प्लैनेट रिवाल्व करता है कि तो अब उल्टा चलो यह प्लैनेट किसका पाथ है सन का सन के पाथ है और यह सन किसका पाथ है हमारी मिल्की वेव का और इसी तरीके से जैसे यह एक प्रोसेश यह है यह जो पूरा प्रोसेश है इसको हम लोग क्या बोलते है अपना सोलर सिस्टम एक सन के साथ कितने प्लैनेट कितने सेटलाइट कितने सेलिस्टल बॉड़ी है उनका कॉंगलमेरेशन एक साथ कहा जाने वाले जो चीज होती है वह हमारी क्या कराती है सोलर सिस्टम तो हमारा एक अपना solar system में जिसके जरी इसी तरीके जे बहुत सारे solar system कहां पर होंगे Milky wave में और Milky wave क्या है एक galaxy है और इसी तरह कि कई galaxy millions कितनी भी galaxy बहुत सकते हो कहां पर पाई जाती है universe तो universe में बहुत सारी galaxy है और उन galaxy में से एक galaxy जिसका नाम Milky wave है वो हमारी गैलक्सी है और हमारी गैलक्सी में बहुत सारे सोलर सिस्टम पाए जाते हैं जिसमें एक सोलर सिस्टम में जिसमें जिसका एक प्लैनेट अर्थ है और उस अर्थ के प्लैनेट पर एक एश्या महादीप पढ़ता और एश्या महादीप में यूपी पढ़ता यूपी यूनिवर्स ब्रमांड का उद्भाव ब्रमांड कैसे बना ठीक है अब इसमें इवलुशन ऑफ यूनिवर्स में दो तरह की थियूरी है नंबर वन जो आती है एंशन थियूरी और मॉडर्न थियूरी ठीक है अब एक एक करके सारी हाइपोथेसिस को देखेंगे और उसके बाद बिग बैंक टक पहुंचना है इसको मिटा लिख लिया है मिटा दू इसको हां सबसे पहले क्या है कि गैसियस ज्यान लखना इसको किस ने प्रिपांड किया है इम्मैनुवल कैंट यह साब है कि देखना देखो आपको कॉंसेट बेस हैं इधी ने क्या बोला कहने लगे कि ऐसा है कि ब्रह्मान कैसे बना बहुत पहले सबसे पहले प्रिमोडियर एडिया में हम इसाथ सबसे पहले हुआ कि एक क्लाउड है क्लाउड है मतलब क्लाउड का मतलब क्लाउड क्या और यह ऐसा क्लाउड है कि जिसके नंतर कर ड़स सब कुछ है था आइस कि भूष्वा आइज सकता है है यह नियुकर देड़नान कर रहा है हलका हलका जैसे मानों अगर सपोस्ट एक पानी हो ऑफ पानी में आप बहुत तेली से नचाओ और नचने के पाद शुरूआ नचा करता नचा करता नचा करता नचा करता लेकिन एक समय की पद उसकी स्पीड यह रुके में शान्त है लेकिन न्यूटन की थेवरी के हिसाब से अगर कोई भी एक ऐसे चीज जिसके अंतरगत अपना कुछ मास है तो वह कहीं न कहीं किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे के पर ग्रवेटरिशनल फोस को इंपल्स करेंगी अब मानें कि ये द닝ेल सब्सक्राइए तो यह बला पार्टिकल किया करें आपस ने खीशने की कोशिश करेंगे और फॉसका है उशısı हो दिशाण इन्हीं नहीं नहीं क्या बोला कि यह जी उन्दर पार्टिकल थे इन्में और honour लोगे अधिक अधिक है किराग वो लाइक हुट आपकर को रहा है ईसके वे युट पास में लगा दू है इस से आंस आइंगे तो बहुत सारे के लें नंगे आप तब फोड़ा फंट क्छला यह और फिर होजाने के बाद इसमें ही आ गई तो इसमें कले इनर्जी बढ़ गई अब कड़ने के बाद जो यह था पूरा नबूल अब रोटेट करने लगा और अब यह रोटेट करना है और रोटेट करने के पास जो जितनी चीज तेज तो इसी तरीके तो इस तरीके तो इस तरीके तो तो आपको पता है कि अगर जैसे आप साइकल पर हो और साइकल पर आप जा रहे हो न्यूब कोई दिक्रत नहीं चलते जाओगे लेकिन अगर आप सर्कूलर पार्ट पर उते हो तो क्या कंडिशन नहीं आप फुड़ाओ का जुक जाते हो इदान अलका जुक जाते हो क्यों जुकते हो क्यों जुकते हो क्यों जुकते हो फिजिक्स है कि वाई नहीं पढ़ा है तो हद है कि नहीं पढ़ा है सच मता हो ला है आप सेग्ल पर जा रहे हो हां कि इसी की रहा हमें तो मुस्कुरा हैं लेकिन अग्ण संब मोज़ दाब आता तो अलका जुक नहीं आते हो क्यों जूब जाते हो नाम गट पोस्त है अब्यूसी बात है अब तद गुट्टा कर्ष्ण बुट्टा कर्ष्ण बुट्टा कर्ष्ण में नीचे बह लगता है नीचे घसी तरह आपको गर्ष्ण बल की वज़े से आप चल पा रहे हैं फिसलते नहीं हुआ घुरन गती आप कर रहें देखो अभी क्या है गती वर्डिकली है घुरन का मतलब आप गोले को पर गूरन लगे तो आपकी घुरन गती होगी कि फोर्स क्या है जी क्यों आप नीचे जी तरह जूचाते हों कि सेंट्रिपिटल और सेंट्रिफ्यूगल अभी केंद्री अप केंद्री बल पढ़े हैं जब कभी भी किसी भी चीज का मोशन एक सर्कुलर पाँज पर होता है तो उसके वपर दो फोर्स लगने लगते हैं एक फोर्स इसको बाहर की तरफ खीशने की कुशिश करता है जिसको आपके इंधर कि आप केंडु बल जिसको लोगो पोहने हिंटी में शेंट्री फूगल फोर्स के और एक पोस सकाना है अंदर की तरफ किसको क्या बोलते हैं में सेंट्री पिटल या अभी केंडु और जब दोनों यह होते हैं तो बाद ठीक है लेकिन इन दोनों में भालत खाराब हुआ आप प्राम से गिर पड़ोगे तो यह भी रोटेटिंग बॉड़ी है इस पर यह कॉंसेट लग रहा होगा और वेसी बात है रोटेट कर रही है तो होता क्या है कि इसके उपर जब सेंट्रिपिटल और सेंट्रिफ्यूगल फोर्स लग रहे थे लेकिन इसकी जो विलासिटी है वह कभी भी सेंट्रिफ्यूगल फोर्स इंक्रीज हो जाता है सेंट्रिपिटल फोर्स है तो इसके अंतर के कुछ चीजें निकल के इसके चारों तरफ घूमने लगती मतलब एक अलग से सर्क्ल बनाने लगती तो अब यह नैबुला की तरह स्ट्रक्चर नहीं रहेगा बलकि हल तरका साथ क्या कंडिशन आ गई कि यह जो यह स्कुईज होगा और चारों तरफ इसके जैसे इसको मैं मिटा दूए तो अब इसका जो मोमेंट होगा वो कुछ इस तरीके सोगा बीच में अभी भी थोड़ा यह चोटा हो गया है कि बीच के अंदर प्रोशन छोटा हो गया ह और इसके चारों तरफ ऐसे एक सर्किल वेस्ट मोशन हो गया है कि क्यों हो रहा है सेंट्रिफिकल फोर्स जादा हो गया है यही सेम प्रोसेस और आगे रहेगा और यह और शोटा हो जाएगा और इसी तरीके से कंसेंटिक चीजें ऐसे क्रिए होती जाएंगे में पॉइंट आगे और यह करते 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 कंडिशन क्या हो गई यह जो बीच वाला प्रोसेस था यह बहुत छोटा था हो गया और इसके चारों तरफ ऐसी कंसेंट्री क्लियर बनती चले गई और जहां रखेगा क्या चीजें बहार आई थी कुछ पार्टिकल डस पार्टिकल जिसमें अपना मास रहा होगा वह जो पार्टिकल आए पहले ऐसे अजी से वे में मोशन कर रहे थे जब इनमें एनर्जी दादा हो गई तो उनमें क्या ह प्रोसेस होगे कि वह खटा होगे एक जगापद एक तरह के प्रॉपटी को इंशूर कर लिया और यहां पर हर एक लेयर में अपने अपने तरीके से प्लैनेंसे अलगें और जो बीच वाला पॉर्षन था इसको इन्हें ने क्या बोल दिया संद और यह जो वाला पॉर्षन है इसको क्या बोल दिया प्लैनेट यह नॉर्मल सी बेसिक इने हैपोथेसी दी थी किस फोर्स पे नुटन स्लाउप है सेंटिफिटल फोर्स की वज़ा से दी थी हां मिटा आप अंदर बैज जाओ आप अंदर बैज जाओ फैन खोले नहीं अंदर बैज जाओ इस आप किसे को कोई कोशन दो पूछ सकता है कि वहां पर अपना मास ऑगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स वागा तो ग्रेविटेशनल फॉर्स की वजए से जूप है तो में करीब आय करीब आइंगे तो जाहरी ते बादे बड़े होंगे खेस्ट लगे वजब क्या बढ़ेगीघ तो में कानाइक और प्लुस के फिर रायं से के ऱन ऑभने साध सबस्क्राइब आपको पता है कि कोई बीची बहुत about अब जैसे ही सेंट्रिफ्यूगल फोस से जादा हो जाएगा तो इसके अंदर वो मास जो की इस डिटाइश है बाहरी सता पर वो इससे बहार निकलने लगा बहार निकलने लगा फिर यह पूरा प्रोसेसर को थोड़ा चोटा हो गया एक सर्कुलर मोशन में आए गया तो इसके कि लेयर फैळी लिएार में लिएयर पाइब यरे लेयर बंता गया और जो अंदर वाला पॉर्षन था कि मैं चीज दो इतमा बना वासा वह भुंन होके एक कि आभी की पॉजिशन में पहुँच गया सन की फॉर्म में वह अभी और भी चो यह चीजिशे अलग हो रही थी व सब में ऐसे वह आपस में चिपक गया जाए और वह जब चिपक गया तो एक कक्षा में प्लेश के ब्राइट गया दूरे प्लेशन के दूरे श्री में तिसे व tujaksica प्लेशन का लेकि बाद बरा लोगकाईम रहा है बेडाल लाप लाप्लास सरी ने क्या काम किया कि जो केंट में वनीने पहले बात बोली थी न? कि जो कॉल्ड है वो और मोशनलेस है कि इसको फ़ा ऐसा कुछ नहीं ये इन्होंने इनीशली एंजुम किया था इनिश्री इनिन आजरुन किया था कैन्ट सहाब ने लापलास और आने गवार दिने का यह वाला कोई कॉइप नहीं है पहले यह एक ऐसा है जो की होट है और रोटेटिंग है और इसी प्रोसेस के उन्हें ने क्या बोला निबुला इसी प्रोसेस के उन्हें ने क्या बोला निबुला क्या है लैपलास के साफ से एक ऐसा क्लाउड का एक ऐसा गुरुप है एक क्लाउड है जो की बहुत गरम है और जो rotating motion करता है यह उन्हेंने पहले मान लिया उससे पहले उन्हेंने क्या माना था कि था cold था motionless यह उन्हेंने मान लिया कि hot है और वो rotating है अब जो बहुत अच्छा concept है लेकिन धियान से देखना है तो like this अब इसको pictorial representation से समझो हुआ है अब यह इने मान लिया यह क्या है इस निद्वडा कि अभी आगे बने भी बहुक्त बैंक यह फार्मेशन पढ़ेंगे तब इसको देखेंगे यह प्रटे कर रहा है कि रोटेटिंग अब प्लस्त क्या है है होट है होट हुड हेह दिए तब इन रेख 컨cept दिया बहुत जाने देखना कि आप लोगों को पता है कोई भी गरम बॉड़ी जो होती है या कोई भी बॉड़ी होती है उसे रेडियेशन एक्जरड हो रहा होता है जैसे अभी सन एक बहुत गरम बॉड़ी है तो उसे रेडियेशन होता है ना चोनेल सी और ना जब रेडाज़न राधता है बार की तरफ है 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 तरहाँ जब किसी भीthen बारर से रीडियेशन होता हैं थो को अल्टिमेटली रिजर्ट में क्या आता कि उसका साइज यह क्या होता है कंप्रेस हो जाता है कोई भी बॉड़ी जैसे आप सपोज देट मां लीजिए जैसे लैंप हम जब जलाते हैं तो उसमें क्या है तेल हमने एक लीटर भारा लैंप जल रहा है रेडियेशन बहार जा और यह क्या होगा कम होता जा लाँ तो रेडियेशन की में और निकल रही होती है पताया जा जा रहा थाए जो इसके सर्फस पर जो नेबूला के सरपस पर जो पार्टिकेल डस पार्टिकेल थे यह आपस पर एक किसी पर्टिकुलर रिंग के ऊपर ऐसे रोटेत करने लेगा और अब क्या है यह साइकिल बन गई अब नेबूला का साइस जोटा हो गया कहने का मतलब क्या है रेडियेशन हुआ साइज उसका छोटा हो गया यह अंदर वाला है नेगुला चोटा साइज हो गया लेकिन इसके जो सर्फेस पर पहले सर्फेस पर जो छोटे-छोटे से पार्टिकेल थे वह एक क्या हुआ कंसेंटरी के दिग में हो गया फिर यही प्रो सब्सक्राइब करते करते कर्दिशन करें कि नेबुला का साइज इतना हो गया और यह ऐसे चीज़ है ऐसे चलिए चलिए तो यहां पर दो चीज उन्हेंने क्या एक की पहले से ही जो नेबुला था वो बहुत गरम था और रोटीटिंग था और दूसी चीज आएट क्या की और रेडियेशन के ओपर देदें क्या रचैकि जब रेडियेशन होता है तो उसके सर्फर पर पो छोड़े चोड़े होती है वह चार आपर ऐसे ऐसे अलग बाद में पार चीज और ऑपनुड़ेशन मोंटे है और यहां पर कोई तीर ऐसे कुछ पार्टिकल यहां पर भी और दोसरी वाली लिए इसे बोग सारे छोटी में कुछ समय के बाद उभी खिटा होगे हैं दो प्लांड़ और यहां चार प्लांडर बनके था वन्हीं और और नहीं ने बोला आज़ा इसी कर्ची कर्थी कर्थे करते करते नॉरिंग्स बनी इसना कोई जवाब नहीं दें गाशंध पहले उनुह लियाタओ प्रूविन नहीं था तो यह थी लाब लाब साक्या एक एक वर्ड और भी यूज हो रहा है लिहां रखना इसी इसी थेरी में कि यह जो मैंने बता ला कि जो पहली लियर बाहर निकली होगी तो इसमें बहुत छोटे-छोटे से पार्टीकिल होगे तो बहुत छोटे-छोटे स लग जाए तो आप समय लिए दो डिजिट की बार ज़रूर हो रही है जैसे हम लोग बैनरी कंप्यूटर में क्या परते जीरो और वन इसी तरीके से यह जो है इसमें दो की बात हो रही है अब वो दो की बात क्या होती है इसमें दो साइंटिस हैं बड़ा अजीस नाम यार T.C. कैंबरनलीन इसमें दो साइंटिस नाम यार फूर यह दो साइंटिस्ट ने इस ऱयंपने इस हापोखसम को दिया है इन लोगों ने बोला कि आसा है जो कुछ हुआ वो हुआ ूवे अब हम जो बताने जा रहे हैं वह सुनों तो इन्हेंने कहा कि जो योरिवर्स का जो अचल्ण हुआ उसके लिए दो बाड़ी बाड़ी होना जरूरी है दो है विलली का मतलब वह हैं यह मतलब होता है कि जो मांतम इशुवर के च्वार्श को दो कि इस सब्सक्राइब तो वाला ना सोरगे बॉड़ी मुला या जूम किया है महान बॉड़ी तो यह दो हैं ली बॉड़ी है और उसमें से एक का नाम दिया है प्रोटो सन और दूसरे का नाम दिया कंपैनियन स्टार के दौरा जैसे हैं ली का मतलब का सोरगी जो इश्वर के दौरा भीजी कोई बॉड़ी है हाँ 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 तो दूसरों है ना के विजिएशन उसके अंता है इसको कि नहीं आर है माना किसको वह भी बताएंगा उन्हींने कहना कि एवलुशन ऑफ यूनिवर्स में लोगों ने अपनी बाते कही ति तो इनंहें क्या क्या बाते कही थी वह बताया जा रहा आपको माना नहीं यह इन सब की बातों को नकार दिया गया है थोड़ा-थोड देखना है पर इसके बाद अभी और आएंगे उनकी बातों को देखना है फिर उसके बाद जो अभी माना जाता है वो Big Bang Theory अब Big Bang Theory क्या कहती है वह हम आभी आपको बताएंगे फिलाल अभी इसमें देखना है तो इन्हें ने क्या बोला कि दो heavenly body हैं एक का नाम है Proto Sun और एक को नाम है companion star और companion star का कभी-कभी intruding star भी बोलाता है इसको इंट्रूडिंग star बोला अब इसका figure बढ़ा प्यारा सा दिखना इसमें उन्हें ने बोला कि दो Sun होंगे तो इन्हें ने कहा एक आपका है Sun हां इसको उन्हें क्या बोला Proto Star ठीक है Proto Star है जो दूसरा वाला है companion star तो एक चीज़ यह होती है कि अगर आपके space में कोई भी दो heavenly बड़ी-बड़ी बॉड़ी है तो दोनों बॉड़ी एक दूसरे के पर क्या करती है gravitational force लगाती है जैसा कि अभी क्या होता कि Sun अर्थ के उपर लगाता और अर्थ मून के उपर लगाती है और तीनों आपस में लगाते और इसकी वज़े से देखने को क्या मिलता हमें ताइड जो आरभाटा देखने को मिलता इट मींस कि इनी जो एजूम किया तो इनी ने यह माना कि यह दोनों भी चीज़ें आपस में दूसरे को पर फोर्स लगा लेती है तो फोर्स लगाने की वज़ा से इनी यह यह सब एजूम कर रहे हैं इनीने माना कि यह जो Sun है जिसक तो यहां पर प्रूटोशन आया ही पर मतलब कि कहने क्या मतार्ट प्रूटोशन यह यहां पर रहे और फिर यह पहुंचे ओ यहां नहीं पहुछा पर यहां ने ओ रहा रहा था आप सब्सक्राइब यहां पर पहुजिया इस पाथ पर कुछ तो जब यह जा रहा था तो इस तो यह जो सन है जुद वक्रश्व अब इस दोनों चुब आपस में फ्रेक्शन हुआ यजब आपस में लगे होइंगे तो इस पर चीलन निसके धूर थोड़ी धिगी हैाँ यह अरूत थोड़ी छीधुस एसे अर्फ फीधलत श्राव निकले है असे हरे लियए निकल तीठ ऑफ व्लगंगान धे क्ले वो निकल फिया शीलन थी ये कुछ इस तरीके से मुमेंट करने लिए मैं इसको मिटारे जोना आप खाली वो पाथ बताने के लिए आप लोग को था ऐसे मोमेंट कने लिए यहाल इसे इसे मोमेंट कने लिए और इसी देगे एंस वहाँ तो खेलन निकली थे ना और यहाँ अखता होए ना एक अर्थ पे यही आके चलके क्या बन गया प्लैनेट और यह क्या बन गया और अगर एक चीज और देखो अगर आप इसको मिलाने की कोशिश करो ऐसे बहुत साथ प्लैनेट नौ प्लैनेट होगी तो कुछ अगर इस शेप कर दो को मिलाने की कुशित हो राजकुमार या दार ने आवड़ा है मेरा वाइप यह ढांब का पई करना जबन रहे हैं चाहिए अचार उसको जह से इसको कुछ सिगार टाइप शेप भी बोला जाता है सिगार टाइप शेपित ही तई यह इनीने बस यह तो नहाँ पैसर द मारा अवरत है हां बटाव कि भूलिए देखो इनीने क्या बोला कि एक दो चीजें हैं दो हेवेली बॉड़ी इंपॉर्टेंट बॉड़ी है एक को नाम उने दिया प्रूटो सन और दूसरे वाले क्या नाम दिया स्टार या इंप्रूडिंग स्टार यह वाठा है हुआ कि दोनों में राइज बटाइए यह बटाइव दोनों में अटरैक्शन लग रहा हुआ मालों सपोर्टे पहले ही यहां पर चौकि इनने माना ही है तो यह क्या होगा एक पाथ से हो गया तो जब यह इसके प्रूटो सन सब्सक्राइब करीब निकल रहे हो गये तो purchase से निकले निकलने के बाद ये निकली तो इसने कूछ च्छीलनask V निकल यहोगी और 4 तरफ वह और 1 trucks सिगार टाइप शेप बने गया तो इसी कोई सिगार हाइपोथेसिज भी कभी-कभी बोला जाता है और यह किसके थी टी-सी केमबलिंस और फॉरस से मॉल्टन की थी फिर लास कौन से थी रिवाइजड लुबलियार हाइपोथेसिज जिए हुआ हुआ है निवलर है पो तैससी क्या पताई कि मैंने हाँ अधिने वाली कि हाँ है ओलेडी होट प्रोटेटिंग थे हाहाँ अब इना छीज्व्यवहि силь हाली ए Scale नेबुला था हां इसमें जो रिवाइज नेबुलर वाली सब कुछ यह है लेकिन इसमें इने एक चीज एड़ कर दी कि जो नेबुला था जो हॉट वाला प्राइंट वह बीच में था अब आगी इसारी चीज़े चालों तो उसमें क्या बोले तो टोटल हॉट था फूर तरी उसमें पर रहाaking को बल्या मिलें मूलें हुला कि इंहोंने कंवर्जून किया कुछ पार्टिकेकल इसमें मिल्य prevented체 आएक डिस्क यह स्कशेप बनाया तो कुछ पार्टिकल यहां परोंगे यहां परोंगे यहां परोंगे यहां परोंगे यहां परोंगे यहां परोंगे इश्रुवाद फेज में एक ही टाइम पर कई सारे पार्टिकल आकर जब उसमें आड हो जाते हैं तो उसको क्या बोले तो एक्रिशन यहां पर उन्हें बोला कि अक्रिशन का प्रोसेस हुआ इस रोटर्टिंग हो रही है और जो यह पार्टिकल अलग अलग थे वह आपस में एक जंगाप आकर इखटा हो गए उसके वज़े से क्या बन गया और यह जो बीच में बीची में इसे क्या बोलते हैं तो यह संकर भूप हो गया और यह डिस्क फॉर्मेशन के बाद उसकी सिजनर कनवर्ड हो गई है प्लैनेट करो और यह जो रिवाइज ने बोलर है इनके दू नाम लिख लो ओटो स पहला है ओटो सिमित जो भी बोलना बोलो और दूसरा नाम है काल वेजासकर काल वेजासकर ठीक है यह है नॉर्मल सी आपकी रिवाइज नेविलर हाइपोथेसिस किसी को कोई डाउट ज़्यान रखना दिस्क शेप्ड कहां पर बना है रिवाइज नेविलर हाइपोथेसिस में इसको दिया किसने हैं और इसमें दो चीज़िया रखना है डिस्क शेप्ड में एक्रिशन के प्रोसेस के बाद अक्रिशन का मतलब मैंने बता दिया क्या है कि एक साथ किसी चीज़ में व्रिधी होना ठीक हो रहा है एक साथ प्लानेर उसके नंतर का अधाथेवर मिलते भी चले जा रहे हैं और उसके बाद हमारा ही यूदिवर्स का प्रोसेस करना है